नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही उपयोगी होने वाला है। इस वीडियो में हम आपको PSIR optional के लिए, जो कि शुभ्रा मैम के नोट्स केवल इंग्लिश में आते थे, उनके हम हिंदी वर्जन को दिखाने वाले हैं। ये नोट्स आपके ऑप्शनल को, जो कि PSIR optional है, उसको बहुत अच्छे से कवर करते हैं। इस मटेरियल में आपको प्रिंटेड और हैंड रिटन दो तरह के संसाधन देखने को मिलते हैं। दोस्तों, इस मटेरियल की खास बात यह है कि इसमें विश्लेषण बहुत ही अच्छे ढंग से किया गया है और इसका प्रेजेंटेशन जो है वो बहुत ही अच्छा है। आप इस नोट्स को लेकर के खूब आराम से पढ़ सकते हैं। पिछले कई दिनों से या कुछ का कहें तो कई महीनों से लगातार इस नोट्स की मांग की जा रही थी, क्योंकि मैम ने ये बैच स्टार्ट कर दिया था। पहले इंग्लिश में था ये बैच, हिंदी में नहीं आते थे, लेकिन मैम ने जब बैच हिंदी में स्टार्ट किया तो इस नोट्स की मांग धीरे धीरे उठने लगी और अंत में जाकर के इसकी मांग बहुत ज़्यादा हो रही थी, पर हम आपको इसलिए नहीं दे पा रहे थे क्योंकि तब तक ये मटेरियल नहीं आए हुए थे। तो उसके बाद पहले हैंड रिटन आए और अब आपके प्रिंटेड नोट्स भी आ चुके हैं, यानी कि कंप्लीट मटेरियल आ चुका है। इसलिए हम आपको इस वीडियो को बना रहे हैं ताकि हम आपको सभी चीज़ों को अच्छे से दिखा पाएँ और इसके बारे में पूरी जानकारी दे सकें। दोस्तों, ये जो पहली पहला आपको जो मैं दिखा रहा हूँ, ये टोटल पाँच बुकलेट का सेट है। ये प्रिंटेड मटेरियल है, टोटल पाँच बुकलेट में होता है। और ये जो देख रहे हैं आप, ये चार क्लास नोट्स हैं जो कि मैम जो क्लास में लिखवाती है, ये वो चीज़ है। ये टोटल चार बुकलेट में होता है। इसमें आपका इंडेक्स के साथ साथ टॉपिक का नाम भी होता है, तो हम इसके ऊपर विशेष रूप से अच्छे से देखेंगे और समझेंगे। आइए हम शुरुआत करते हैं पहले एक बुकलेट से। ये जो आप पहले बुकलेट देख रहे हैं, अच्छा एक बात ध्यान में रखिएगा, यहाँ पे पोस्टल करस्पॉन्डेंस मटेरियल लिखा होता है, है ना, इसका नाम है ये। आइए देखते हैं अंदर से। और ये जो आप देख रहे हैं, ये एक लोगो है। ये मैम के हर एक नोट्स पे ये लोगो होता है और इसे हम लोग हल्का कर देते हैं ताकि आपको पढ़ने में दिक्कत ना आए। दोस्तों, मेरा नाम राजेश वर्मा है और ये RAJESH BOOK STORE है। आ, आपको मैं अभी ये मटेरियल दिखा रहा हूँ, इसे तो आप मंगा ही सकते हैं, घर बैठे आराम से मंगा सकते हैं। इसके अलावा आपको जीएस के नोट्स भी लेने हो, टेस्ट सीरीज लेने हो, करंट अफेयर्स लेने हो या एनसीईआरटी लेना हो, कुछ भी लेना हो, आप आराम से मंगा सकते हैं। मंगाने के लिए आप दिए गए नंबर पर कॉल मैसेज कर लीजिएगा, डिटेल आपको भेज दी जाएगी। और एक और ज़रूरी बात ध्यान में रखिएगा, नोट्स की कीमत जो है बहुत ज़्यादा अप डाउन देखने को मिलती है। इसके पीछे का मूल कारण ये होता है कि जब लेटर की साइज़ को छोटा कर दिया जाए या पेपर प्रिंट की क्वालिटी को सस्ता यूज़ किया जाए, तो इस वजह से क्या होता है कि जो मटेरियल का कीमत है वो नीचे या ऊपर जाता है। इस तरह से कम बेसी करने से अप डाउन होता है। यहाँ पे ये सब चीज़ें नहीं होती हैं, ना ही अंदर से कंटेंट निकाले जाते हैं, ना ही मटेरियल गलत दिया जाता है। आप इस चीज़ के लिए बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा, ये सब काम मैं नहीं करता। अब मैं आपको अंदर से इसको दिखाना स्टार्ट करता हूँ।
जैसे कि आप ये पहली बुकलेट देख रहे हैं, भारत एवं विश्व का, भारत एवं विश्व लिखा हुआ है और इसके अंदर नीचे में कुछ टॉपिक दिए गए हैं। ये आपके पेपर टू का टॉपिक है। इसमें आपके भारत और विश्व के संदर्भ में बहुत से जो जरूरी मुद्दे हैं, चीज़ें हैं, जैसे सार्क हो गया है ना, जैसे कि आपके और भी अन्य संस्थाएं हो गई, संयुक्त राष्ट्र वगैरह, इन सब चीज़ों को आपको इसमें डिटेल में समझाया गया है और बताया गया है। आगे बढ़ते हैं, जैसे आप देख रहे हैं ये आ, पेपर दूसरी बुकलेट, ये है आपका अंतर्राष्ट्रीय संबंध सिद्धांत और व्यवहार। इसमें आपको आ, कुछ जरूरी टॉपिक दिए गए हैं, जैसे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का परिचय। देखिए आप, इसे मैं जूम कर दे रहा हूँ। सभी चीज़ों को पढ़ूंगा तो समय बहुत कम होता है वीडियो में, तो चीज़ों को जल्दी जल्दी बताना होता है, समझाना होता है, तो आप इसे देख लीजिए। ये सारे टॉपिक इसमें है और कुछ इस प्रकार से आपको इसको समझाया गया है। मैं आपको इसलिए जूम करके दिखा रहा हूँ ताकि आप इसे अच्छे से देख सकें, समझ सकें, क्योंकि आपको इसे लेके पढ़ना है, पढ़ने के लिए मंगा रहे हैं, तो ज़रूरत ज़रूरत इस बात की होती है कि आप इसे पहले अच्छे से जान लें और समझ लें। ठीक है, अगला बुकलेट देख रहे हैं, ये आप देख रहे हैं, और इसका ये टॉपिक है आपका भारतीय राजनीतिक चिंतक। जैसे वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर होता है, उसी तरह से इंडियन पॉलिटिकल थिंकर भी होते हैं, और इसमें आपके जो मेन मेन व्यक्ति हैं और जो उनके सोच हैं, जो उनके विचारधाराएं हैं, वो इसमें आपको बताई और समझाई गई हैं। ठीक है, और क्वालिटी तो सही रहेगा, क्वालिटी की चिंता तो अपना कीजिए, उसके लिए चिंतित ना हो। हमारा मूल मेन फोकस जो है आपको मटेरियल को दिखाने और समझाने पे है, क्योंकि जब तक से आप चीज़ों को समझेंगे नहीं कि आप क्या ले रहे हैं, उससे आपको क्या बेनिफिट होगा, क्या क्या चीज़ें होंगी, तब तक से लेने का कोई फ़ायदा नहीं होता है। समझ रहे हैं ना? आप चीज़ों को अच्छे से जान लें और समझ लें, तब आपको पढ़ने में भी अच्छा लगेगा और हमें भेजने में भी। आगे बढ़ते हैं, ये है राजनीतिक सिद्धांत एवं विचारधाराएं, ये भी बुकलेट है और इसके अंदर में उसी का दूसरा भाग हो सकता है, ठीक है। और इसमें आपको आगे की चीज़ों को समझाया गया है और कुछ इस तरह से चीज़ों को बताया और समझाया गया है। अब मैं आगे की बुकलेट को दिखाता हूँ आपको। ये जो अगली बुकलेट आप देख रहे हैं, ये है पाश्चात्य राजनीतिक चिंतक। जैसे आपको मैंने भारतीय वाला दिखाया था, यहाँ पे पाश्चात्य राजनीतिक चिंतक के बारे में बताया गया है। तो ये दोस्तों हमने आपको टोटल जो पांच बुकलेट है आपके शुभ्रा मैम के प्रिंटेड का, ये हमने आपको अच्छे से बता दिया और समझा दिया। अब हम इस बात को आगे लेके चलते हैं। अब ये जो आप देख रहे हैं ये आपके क्लास नोट्स हैं, इनमें टोटल चार बुकलेट हैं, ये हैंड रिटन होते हैं। और ये इन दोनों में मूल अंतर जो होता है वो ये होता है, जैसे प्रिंटेड मटेरियल लेते हैं तो प्रिंटेड मटेरियल में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो नहीं होती हैं लेकिन हैंड रिटन में होती हैं। देखिए मैम के पास पंद्रह बीस सालों का जितना भी अनुभव है, जब वो लिखवाती हैं तो बहुत सारी जगहों से पढ़ा उन्होंने, सीखा है और समझा है, तब जाके वो कॉपी पे बच्चों को लिखवाती हैं। तो जो वो लिखवाती हैं वो भी बहुत अहम होता है और ये तो अहम है ही। इन दोनों को मिला करके आपके सिलेबस को मैम कवर कराती हैं। तो अब हम हैंड रिटन को दिखाना स्टार्ट करते हैं जो मैम क्लास में लिखवाती हैं। इन्हें भी आप देख लीजिए।
ठीक है, राइटिंग सही है, क्वालिटी भी सही है, आप पढ़ सकते हैं। यहाँ भी आपको लोगो देखने को मिल रहा होगा, तो लोगो होता है, हम लोग इसको हल्का कर देते हैं ताकि आपको पढ़ने में दिक्कत ना हो, फिर भी थोड़ी बहुत तो परेशानी होती है, है ना, पर इससे कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होता। दोस्तों अगर आपको ये मटेरियल मंगाना है तो आप इसे घर बैठे भी मंगा सकते हैं। मेरा नाम राजेश वर्मा और ये RAJESH BOOK STORE है। मंगाने के लिए आप दिए गए नंबर पर कॉल मैसेज कर लीजिएगा। इस अगर आपको ये लेना है तो ये भी ले सकते हैं, इसके साथ साथ जीएस लेना हो या करंट अफेयर टेस्ट सीरीज कुछ भी लेना हो, आप यहाँ से आराम से मंगा सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।